हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे। new tips new hack के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। टिप्स एंड टिप्स से काम करें तो हमारा काम बहुत ही आसान हो जाएगा और बहुत ही जल्दी हो जाएगा, फिर टाइम भी नहीं ज़्यादा लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, new tips के साथ आ गई हूँ, तो चलिए वीडियो में बने रहें। तो देखिए यहाँ पे आप देख रहे हो जैसे कि इस तरीके से प्याज लिए हैं, तो एक प्याज तो मेरा छीला हुआ है और दो प्याज बिना छीला हुआ है। तो उसे हमें क्या करना है, ये जो देखिए गलती कहाँ पे हम लोग करते हैं, सुबह शाम तो हमें प्याज छीलना ही होता है। और फिर यहाँ पे हम जो पहले छील लेते हैं प्याज, तो बस हम वहीं पे गलती करते हैं। फिर आप इसे कट करते हो तो ये सही से कट नहीं होगा। ये जो प्याज है ना चिकना हो जाता है, जब आप इसे छील देते हो तो ये चिकना हो जाता है। फिर आप इसे चाहे आप सलाद के लिए काट रहे हो या फिर सब्जी में डालने के लिए काट रहे हो, तो देखो फ्रेंड्स इस तरीके से सलाद आप काट रहे हो तो ये नहीं कटेगा छीलने के बाद। और यदि आप सलाद के लिए बिना छीले हुए प्याज कट करते हो, जैसे कि इस तरीके से हम बिना छीले हुए प्याज को कट करेंगे, बिना छीले हम प्याज को इस तरीके से कट करेंगे।
प्याज को छीलेंगे नहीं,
तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से पकड़कर और इस तरीके से हम कट करेंगे तो हमें जितना पतला चाहिए और जि, जिस साइज में चाहिए वैसा ही कटेगा, ठीक है। तो ये बिना छीला हुआ प्याज को इस तरीके से सलाद काटते हैं तो इसे बहुत ही अच्छे से कट भी हो जाता है और फिर बहुत ही अच्छा देखने में भी लगता है। और फिर हमें क्या करना है, बाद में इस तरीके से जैसे कि सलाद काट लिए, तो देखिए ये बहुत ही आसान से इस तरीके से छिल भी जाएगा और बहुत ही जल्दी हमारा सलाद भी कट जाएगा। तो देखिए पहले क्या छीलने में टाइम लगता है, इसके बाद फिर कट करो तो मोटा कटेगा पतला कटेगा, सही से नहीं कटता है। और इस तरीके से आप यदि बिना छीले हुए काटते हो तो फिर ये बहुत ही अच्छे से पतले पतले कट जाता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए हमारा सलाद इस तरीके से कट चुका है। तो हमारा यदि आप लोग को टिप्स पसंद आ रहा है फ्रेंड्स तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना और फैमिली के साथ शेयर भी करना अच्छा लगे तो। चलिए तो फ्रेंड्स दूसरे टिप्स की तरफ चलती हूँ। जैसे कि यहाँ पे आटा लिए हैं तो क्या करते हैं ना, देखिए आटा ये लिए हैं तो इसको जैसे कि हमें आटा लगाना है और इस तरीके से रिंग पहनते हैं हाथ में उंगली में, तो क्या होता है ना आटा जब गुथ हो उसके बाद क्या है रिंग में इस तरीके से हमारे जो है आटे चिपक जाते हैं, फिर हमें उसे साफ करना पड़ता है उसको बड़े से। और यदि कभी-कभी हमें इस तरीके से खोल भी देते हैं आटा गूंदने समय, तो क्या होता है हम ऐसे किचन में जैसे कि छोड़ दिए तो कभी गलती से छूट जाता है, तो इस पर कोई पैर रखा गया, कोई आया तो फिर गल, गलतफहमी में तो हमारा नुकसान ही नुकसान हो जाता है। तो इस तरीके से देखो फ्रेंड्स हमें ले लेना है पर्स, ठीक है। तो इस पर्स को हमें लेकर क्या करना है, ऐसा पर्स तो रहता ही है ना, तो आप क्या करो, एक पर्स रख लो और किचन में ही जहाँ पे आप काम करते हो इस तरीके से, तो आप थोड़ा सा डबल टेप चिपका दो। ये जो टेप होता है बहुत ही जल्दी चिपक जाता है, इसमें कोई कोई सा भी चीज़। तो यहाँ पे हम इस तरीके से पर्स को चिपका दिए हैं। और ये जब भी हमें आटा लगाना होता है तो इस तरीके से हम जो है रिंग को खोलकर इसमें डाल देते हैं और फिर हम बाद में पहन लेते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा है ये टिप्स, जो कि आप इस तरीके से पर्स को टच कर देते हो दीवार में तो आप कुछ भी चीज़ उसमें रख सकते हो, जैसे कि आपका किचन का हुआ, जैसे आप चीट बना रहे हो या फिर कुछ, तो आप उसमें रख सकते हो। तो इस तरीके से एक पर्स किचन में भी रहना ज़रूरी है। और इस तरीके से आप आटा भी लगा लो तो काम तो बहुत ही आसान हो गया है। और चलिए फ्रेंड्स दूसरे टिप्स की तरफ चलती हूँ। तो देखिए जैसे कि हम लोग इस तरीके से कंघी मार्केट से लेकर आते हैं, ठीक है। और क्या हो जाता है ना, जैसे इतना ये हमारा तीन कंघी है तो मार्केट से लेकर आए थे, तो कभी-कभी इस कंघी में प्रॉब्लम हो जाता है। जैसे कि आप कभी बाल में कंघी से आप जिस समय सही करते हो बाल, उस समय क्या होता है ना, बहुत चुभता है। कभी-कभी आप कंघी देखे होंगे कि जैसे कि हम बाल को बाल में डालते हैं तो बहुत चुभने लगता है। तो इसका जो है ना, ये दांत जो होता है कंघी का, वो थोड़ा सा जो है निकला निकला टाइप का रहता है, चिपटा टाइप का रहता है, तो वो जो है ना वो लगता है, चुभता है। तो हमें क्या करना है, इस तरीके से जब भी कंघी में आप देखो कि इस तरीके से है, तो आप क्या करो, इस तरीके से थोड़ा सा गरम कर लो आयरन को, ठीक है। इस तरीके से गरम करने के बाद हमें क्या करना है, इसको कंघी को ले लेना है। तो हमारे जो भी कंघी हमारे इस तरीके से है ख़राब, जो चुभ रहा है, उसको हमें हल्के हल्के, ज़्यादा ज़ोर से नहीं करना है, हल्के हल्के इस तरीके से हमें कर लेना है दोनों साइड। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा भी गर्म नहीं करना है, जैसे कि आयरन को हल्का ही गर्म करना है। और इस तरीके से कंघी को हम हल्के हल्के हाथ से इस तरीके से दोनों साइड हमें कर लेना है। तो वो क्या होगा ना, जो थोड़ा सा खरोच टाइप में होता है वो सब सही हो जाएगा। और फिर आप कंघी करोगे तो फिर बहुत ही आराम से आपको चुभेगा नहीं, ठीक है, अच्छे से कंघी हो जाएगा। तो चलिए अगले टिप्स देख लेती हूँ क्या है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि कप, हम लोग कप खरीदते हैं तो हम लोग कभी सोचते हैं कि हम कम बत, कम रेट का के कप खरीद कर लेकर आते हैं प्याला, जैसे कि ज़्यादा रेट में नहीं खरीदते हैं कि कम रेट का ही खरीदेंगे तो चलेगा। तो उसमें क्या होता है ना कभी-कभी कि ये जो कप है वो सही से बैठता नहीं है, ऊपर नीचे रहता है। ये जो है सही से जो आप कम रेट वाला कप खरीदते हो उसमें अक्सर ऐसा होता ही है कि आपका जो कप है ऊपर नीचे रहता है, सही से बैठता नहीं है।
तो अब हम करें तो क्या करें, इसे हटा भी नहीं सकते ना, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे इस तरीके से कप हैं और फिर जब तक ख़राब नहीं होता है तब तक हटा भी नहीं सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें ले लेना है, जो हम लहसुन आदि कस करते हैं ना ग्राइंडर, उसको ले लेना है। तो ये क्या होता है ना कि ये भी इसका कभी-कभी धार जो कम हो जाता है तो हम इससे जल्दी कस नहीं होता है। तो देखिए हम इस तरीके से क्या करेंगे, कप जो हमारे ऊपर नीचे हैं वो जि-, जिधर हमारा निकला हुआ थोड़ा सा कप है उस तरीके से हम इस तरीके से घिसेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमारा कप भी ठीक हो जाएगा और हमारा ग्राइंडर भी जो धार कम हो गया था वो भी ठीक हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से हमारे जितने भी कप है इस तरीके से हम कर लेंगे तो हमारा ये दोनों काम एक साथ हो जाएगा। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना फ्रेंड्स, ठीक है ना। आज का वीडियो यहीं तक का।